लेडीज एंड जेंटलमैन, इस हफ्ते एक ऐसा सस्पेंस थ्रिलर रिलीज होने वाला है जिसे लेकर पूरी दुनिया में एक्साइटमेंट भी है और डर भी, जो दुनिया के तमाम बाजार को नीचे खींच सकता है। मैं बात कर रहा हूं यूएस फेडरल बैंक के इंटरेस्ट रेट हाइक की, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो 75 से 100 बेसिस पॉइंट हाइक हो सकता है। हालांकि पिछले हफ्ते जो बाजार गिरा था उसने काफी हद तक इस बात को फैक्टर इन किया है, लेकिन आशंकाएं अभी भी बनी हुई हैं। आखिर क्यों ये इंटरेस्ट रेट हाइक हो रहा है और इसको लेकर दुनिया का क्या मानना है और इस लाइन में कौन-कौन है? फेडरल बैंक ऑफ अमेरिका तो है ही, साथ में सेंट्रल बैंक ऑफ इंग्लैंड है, साथ में सेंट्रल बैंक ऑफ यूरोप है और है बैंक ऑफ जापान। ये सारे अपने इंटरेस्ट रेट को हाइक करने की तैयारी में हैं और इनकी तैयारियों के रेट हाइक के ठीक पहले वर्ल्ड बैंक ने यह कहा है कि जिस तरीके से इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए ये रेट हाइक किए जा रहे हैं, इससे इंडस्ट्रीज एंड बिजनेस को ग्रो करने के लिए जो पैसा चाहिए वो नहीं मिल रहा है, क्योंकि लोन महंगा हो गया है और ये बिजनेस, ये इंडस्ट्रीज अगर ग्रो नहीं करते हैं तो 2023 तक दुनिया मंदी में जा सकती है। अब दुनिया में एक डिबेट ये चल रही है कि ज़्यादा बुरा कौन है, कौन बड़ा विलन है, इन्फ्लेशन या मंदी, किसे रोके। इस बात को लेकर यूएस गवर्नमेंट और यूएस फेडरल बैंक ने साफ कह दिया है, first priority to control inflation, बाकी बाद में देखेंगे। तो वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए रेट हाइक करने वाले हैं। इसका असर इंडिया पे भी आएगा, क्योंकि अगर रेट हाइक होगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो डॉलर महंगा होगा, डॉलर महंगा होगा तो फिर इंडियन रुपया कमजोर होगा और इसका असर हमारे इंपोर्ट पे पड़ेगा, खासतौर से जो फ्यूल हम इंपोर्ट करते हैं, क्योंकि हम हमारी ज़रूरत का 83 टू 85% फ्यूल बाहर से मंगाते हैं और ये महंगा होने का असर हमको किचन तक सुनाई देगा, क्योंकि पेट्रोल डीजल के महंगे होने की बात वहां तक भी पहुंचती है। तो क्या किया जाए, ये असमंजस है। वैसे वर्ल्ड बैंक ने दुनिया की तीन बड़ी इकोनॉमी को मंदी में जाने का खतरा बताया है, the US economy, the euro economy and the Chinese economy. जहां तक इंडिया का सवाल है, यहां पर अभी कुछ ग्रीन शूट्स दिखाई दे रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अभी जो एडवांस टैक्स डिक्लेरेशन है वो 17% बढ़ा हुआ है। साथ ही साथ जो नेट कलेक्शन ऑफ टैक्स है वो 30% डायरेक्ट टैक्स के केस में बढ़ा हुआ है। ज़्यादा टैक्स यानी कि लोगों की ज़्यादा भागीदारी, यानी कि हम उस पैंडेमिक के लेवल से बाहर आकर रफ्तार भरने के लिए तैयार हैं। लेकिन ये इन्फ्लेशन, ये मंदी का डर, ये जियो पॉलिटिकल ग्लोबल सिनेरियो, ये इंडिया की रफ्तार में ब्रेक लगाने का काम करेंगे। अब देखना ये है कि इस ब्रेक में इंडिया कितना थमता है, कितना संभलता है और कितना आगे बढ़ता है।